Three, two, one and go. Hi everyone, this is Prince Verma, welcome back to the channel. तो आज हम अपनी न्यू हिमालयन पे लगाने जा रहे हैं जी fog lights, क्योंकि इसकी जो ओरिजिनल जो स्टॉक हेडलाइट है उसका जो थ्रो है ना कुछ अच्छा नहीं है, रात को ड्राइव करने में बहुत दिक्कत आती है। तो हम अब लगाने वाले हैं जी इसमें एच जे जी के fog lights. तो जो फॉग लैम्प्स हैं ये एच जे जी के हैं, फोर्टी वॉट्स के हैं। तो चलिए इसके देखते हैं कि बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। तो ये जो बॉक्स है ये कुछ ऐसा है, यहाँ पे लिखा गया है जी live H J G L E D lights, और लाइट्स की जो फोटो है यहाँ पे बनी गई है, और हार्नेस भी इसके साथ में है, येलो कैप्स भी हैं। तो चलिए सबसे पहले इसको करते हैं जी अनबॉक्स। तो ये हैं जी लाइट्स, लाइट्स आप देख पा रहे हैं ये ऐसी है, प्लग एंड प्ले का सिस्टम है इसमें, और ये नेचुरल लाइट ऐसी है, और इसके साथ येलो कैप मिलता है, आपकी मर्जी है लगाना है तो लगा सकते हैं। यहाँ पे एच जे जी की ब्रांडिंग्स हैं और दो लाइट्स हैं, और इस लाइट्स के साथ भाई ये मिलता है यहाँ पे पूरा का पूरा हार्नेस सिस्टम जो कि एच जे जी का ही है। हार्नेस सिस्टम में जो अपना रिले भी है, और ये स्विच है, स्विच भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, और इसमें शायद लाइट भी जलती है, और ये एक फ्लैशर सिस्टम भी है। आपको कुछ वायर में कट करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा प्लग एंड प्ले वाला सिस्टम है। हार्नेस का यही फ़ायदा होता है। और उसके बाद बात करें तो ये कुछ लाइट्स की फिटिंग है बॉक्स के अंदर ही है, जैसे क्लैम्प वगैरह और नट एंड बोल्ट्स। तो लाइट्स फिट करने के लिए हमें ना क्लैम्प की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये जो क्लैम्प है ये हम लेके आ गए हैं। तो ये जो क्लैम्प है ये लगेंगे यहाँ पे। हम अपनी बाइक की जो फॉग लाइट लगाएंगे वो यहाँ पे लगाएंगे, क्योंकि जो स्लाइडर है ना, स्लाइडर से बाहर नहीं आनी चाहिए। और ये पोजीशन मेरे को सबसे बेस्ट लग रही है, तो यहीं पे आप अपनी फॉग लाइट्स लगाते हैं। और फॉग लाइट्स लगाने के लिए हमें थोड़ा सा टैंक खोलना पड़ेगा और सीट्स वगैरह खोलनी पड़ेगी, क्योंकि वायरिंग जो है सारी इसके नीचे से आएंगी। तो चलिए भाई काम करते हैं जी स्टार्ट। ये है जी हमारे लकी भाई जो कि रॉयल एनफील्ड का काम करते हैं जी बहुत बढ़िया तरीके से। तो ये अभी हमारा टैंक वगैरह जो खोल के देंगे और वायरिंग में हम इनकी हेल्प कर देंगे, और जहाँ जहाँ जो भी कनेक्शन देना है वो सब आपको दिखाते हैं। तो चलिए जी काम को करते हैं जी शुरू। तो बाइक की सीट उतार दी है, अब टैंक खोलना पड़ेगा। तो हिमालयन का टैंक उतारने के लिए ना आपको सिर्फ ये नहीं उतारना पड़ेगा, आपको ये तीन जो बोल्ट है ना एल की वाले ये भी खोलने पड़ेंगे, क्योंकि ये जो टैंक है अगर आप अकेला इसको उठा के यहाँ से उठाएंगे तो यहाँ पे टच करेगा, तो ये पूरा ब्रैकेट उतारना पड़ेगा आपको। तो भाई लोग हमने ना पूरा टैंक नहीं उतारा है, हमने टैंक के थोड़ा सा उठा के यहाँ पे कुछ सपोर्ट दे दिया कि यहाँ से तारे जो हैं हमारी पास हो जाएं अच्छे तरीके से, और पूरा खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसको। और ये है जी अपना पूरा का पूरा हार्नेस, तो अभी इसको करेंगे यहाँ सेट। तो गाइस ये वायरिंग वगैरह जो है ये टैंक से नीचे से हमने लेके आ गए हैं, और यहाँ पे एक ब्रैकेट जैसी लगी हुई थी वो भी उतार दी, क्योंकि ये सारी वायरिंग उसके नीचे से आएगी। तो अभी ये फिटिंग का काम चल रहा है जी। तो गाइस लाइट हमने फिट कर दी है यहाँ पे, ये जो हमने क्लैंप लगा दिया है और क्लैंप के साथ ये लाइट की फिटिंग हमने ऐसे लगाई है, अभी थोड़ी लूज़ है क्योंकि अभी थोड़ा वो चेक करेंगे कि फोकस किस साइड को आएगा। सो गाइस ये स्विच हमने लगाया है जी यहाँ पे, जो अपना साइड मिरर आता है ना, साइड मिरर के बिल्कुल लास्ट पॉइंट पे लगाया है। तो यहाँ पे हमने इसलिए लगाया है क्योंकि जब हम राइड करते हैं तो ये बिल्कुल हमारे ईजी टू ऑपरेट है। जैसे हम ये लाइट ऑपरेट कर रहे हैं वैसे हम इसको भी ऑपरेट कर लेंगे। और साथ में हमने लगाया जी सिमटेक का जो मोबाइल का होल्डर है और विद चार्जर है। एक्चुअली हमारी पुरानी क्लासिक पे लगा था, यहाँ से हमने इसको उतार लिया है क्योंकि जो स्टॉक का चार्जर है ना ये दो एम्पेयर का है और ये है जी तीन एम्पेयर का। ये फास्ट चार्जर है, ये नॉर्मल चार्जर है। और बाकी ये हम सारा इसको सेटअप करेंगे। सो गाइस दोनों लाइट यहाँ पे लग गई हैं और अच्छे से टाइट कर दी हैं और केबल टाइप वगैरह भी लगा दी है। कनेक्शन यहाँ से अंदर अंदर ही जा रहे हैं सारे। सो भाई लोग यहाँ पे वायरिंग का सारा का सारा तामझाम हो गया, टैंक हमने फिट कर दिया है, सारी की सारी वायरिंग टैंक से नीचे से आई है। और यहाँ पे हमने अच्छे से ये एक रिले है और यहाँ पे फ्लैशर है, यहाँ पे एक फ्यूज़ वाली डिब्बी है ये वाली, और सारे कनेक्शन हमने कर लिए हैं प्लस माइनस दोनों के। अब ये जो मेन है ना इग्निशन का, तो इसका फंडा ये है कि ये जो न्यू हिमालयन है ना, इसमें एक सॉकेट दी गई है यहाँ पे एसेसरीज लगाने के लिए। जैसा आप यहाँ पे खोलेंगे ना इसको, तो यहाँ पे बहुत सारे कनेक्शंस हैं, आपको ढूंढना है कि इग्निशन का कनेक्शन कौन सा वाला है, ठीक है। तो मतलब आपको कोई भी वहाँ से आगे से कोई वायर कट नहीं करनी पड़ती, सीधा अपना इग्निशन वाली वायर यहाँ लेके आओ और यहाँ से आप कनेक्शन दे सकते हैं। आपने बस ढूंढना है कि इग्निशन वाली वायर कौन सी है। तो गाइस ये जो सॉकेट है ना, जो रेड एंड वाइट होती है, ये होती है इग्निशन की सॉकेट, तो इग्निशन का जो पॉइंट है। तो ये जब हम यहाँ पे लगाएंगे तो हाँ, वहाँ से हमारी लाइट्स ऑन हो गई है भाई। देखो ये निकाल दी, ये लगा दी। अभी हम इसको यहाँ पे फिट करेंगे, उसके अच्छे से टेप करेंगे और उसके बाद ये कैप, ये वाला कैप इस पे लगा देंगे। तो फाइनली गाइस लाइट्स की फिटिंग हो गई है जी एकदम बढ़िया तरीके से। अब बिना किसी देरी के इसका करते हैं जी परफॉर्मेंस टेस्ट और देखते हैं ये कैसा परफॉर्म करती है। तो जल्दी से बाइक को स्टार्ट करते हैं। ये हमने बाइक स्टार्ट कर दी, इसको कर देते हैं जी बंद। और ये है जी स्टॉक लाइट, ये हाई बीम में है, ये लो बीम में है। आप हाई बीम में देख पा रहे हैं इसका फोकस जो है, मतलब जो लाइट है कहाँ तक स्प्रेड हो रही है और विजिबिलिटी कहाँ तक क्या आ रही है। अब इसको लो बीम में करते हैं और करते हैं जी अपनी ऑक्स लाइट को on. Three two one and go. क्या बात है भाई, बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है भाई, बहुत ज़्यादा ब्राइट। आप देख पा रहे हैं फोर्टी वॉट्स की लाइट है, कुछ ज़्यादा मतलब हैवी लाइट्स नहीं है, पर फिर भी काफ़ी अच्छी लाइट प्रोवाइड कर रही है, काफ़ी अच्छी रोड पे विजिबिलिटी ये प्रोवाइड कर रही है। ये फोर्टी वॉट्स की लाइट है, इतनी भी ज़्यादा ब्राइट नहीं आप इसको बोल सकते, बट राइड करने के लिए सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है। आपको कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली। हाँ, टाइमली आप अपग्रेड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, मुझे कुछ टाइम बाद ज़रूरत पड़ जाएगी क्योंकि मैं इसके यूज़ टू हो जाऊंगा कुछ टाइम के बाद। मैंने इसका फोकस वगैरह जो है वो हमने सेट कर दिया है बड़े अच्छे तरीके से, और अपने हाइट के अकॉर्डिंग, अपने विज़न के अकॉर्डिंग आप चाहें तो इसको और ऊपर नीचे कर सकते हैं। जैसा अगर मैं इसको थोड़ा बहुत चेंज करूं तो ये देखो, ये अंदर बाहर बहुत दूर तक जा रहा है जी फोकस, आप ध्यान से देख पा रहे हैं। देखो बहुत दूर तक जा रहा है जी फोकस इसका। ये अप एंड डाउन मैंने यहाँ पे सेट किया हुआ है, तो आप अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हैं। और बात करें इसके थ्रो की, काफ़ी अच्छा थ्रो है, बहुत अच्छे से लाइट स्प्रेड हो रही है, वो आगे तक की विजिबिलिटी नज़र आ रही है। तो इतनी भी ज़्यादा ब्राइट नहीं मैं बोल सकता और इतनी भी कम ब्राइट नहीं बोल सकता, जितनी ज़रूरत है उसके हिसाब से ये बहुत अच्छी लाइट है। इन केस फ्यूचर में मुझे कभी ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसको अपग्रेड करेंगे। तो अभी बात करते हैं जी इसके फ्लैशर सिस्टम की। तो फ्लैशर सिस्टम देखिए जी कैसा है। फ्लैशर ऑन करने के लिए सबसे पहले हमें इस लाइट्स को एक बार बंद करना पड़ेगा। अब सेकेंड टाइम हम इसको ऑन करेंगे तो ये पहला मोड आ गया, और सेकंड मोड ऑन करने के लिए हमें लाइट को फिर से बंद करना पड़ेगा और फिर से ऑन करेंगे। तो ये है जी फ्लैशर सिस्टम। और अभी हम आपको चेक कराते हैं कि येलो फिल्टर लगा के ये लाइट कैसी लगती है। तो येलो में ये लाइट कुछ ऐसी आ रही है। आ, येलो फिल्टर मोस्टली लोग जो है फॉग में यूज़ करते हैं और काफ़ी अच्छा थ्रो है इसका। आ, ये लो बीम के साथ हम चेक कर लेते हैं, ये ऐसा कुछ थ्रो आ रहा है, काफ़ी अच्छा थ्रो है येलो में भी, पर मुझे वाइट वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और इसमें फ्लैशर देखते हैं कि कैसे चलते हैं। हाँ, ये इसमें आपको क्लियरली दिख रहा है कि लाइट्स कैसे कैसे चल रही हैं। और ये सेकंड मोड, क्या बात है जी, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो बाइक की अगर आप लुक चेक करें तो लाइट के साथ बाइक की ना ऐसे कुछ लुक आ रही है। सामने से देखें तो सामने से ये येलो फिल्टर में ऐसी दिख रही है भाई, बहुत ज़्यादा ब्राइट है। और यहाँ से ये आप रोड देखें तो रोड कुछ ऐसा है। तो अब मैं इसके येलो फिल्टर निकालता हूँ और वाइट के साथ देखते हैं कि लाइट कैसी लगती है। तो वाइट के साथ भाई ऐसी लुक आ रही है, बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है भाई, बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है, आप देख पा रहे हैं, काफ़ी अच्छी लग रही है। और सामने से देखें भाई, काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी जो है प्रोवाइड कर रही है। सो गाइस, लाइट तो बहुत अच्छी है, बट इसकी एक्चुअल परफॉर्मेंस हमें तभी पता चलेगी जब हम लॉन्ग राइड पे इसको यूज़ करेंगे, हाईवे पे यूज़ करेंगे, हिल एरिया में यूज़ करेंगे, ऑफ रोडिंग में यूज़ करेंगे, तब इसकी एक्चुअल में जो है परफॉर्मेंस पता चलेगी। फिलहाल के लिए लाइट मेरे लिए सफिशिएंट है। हमारे आशीष भाई, आशीष रौनक भाई हमें बता रहे थे कि मैड डॉग की लाइट्स ले लो, पर भैया जी वो बहुत महंगी है। तेरह हज़ार रुपये का मेरा बजट नहीं था, वो तेरह हज़ार रुपये की पड़ती है Mad Dog Alpha with button with fitting, सारा कुछ हार्नेस वगैरह डाल के। तो ये मुझे मात्र बाईस सौ रुपये में आ गई है और इसकी जो फिटिंग है वो दो सौ रुपये लगी है। तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड अप्रॉक्सीमेट आप लगा लो कि ट्वेंटी फाइव हंड्रेड में ये लाइट मुझे मिल गई है, जो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे मुझे दे रही है।
सो गाइस, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं जी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।